श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, कैसे हो? आशा करते हैं कि आप सब स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे। दोस्तों, आज 16 दिसंबर और इसी के साथ ही आज शुक्रवार का दिन पड़ रहा है। शुक्रवार का दिन माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है, धन की देवी माँ लक्ष्मी को समर्पित होता है। दोस्तों, ये मान्यता है कि शुक्रवार के दिन माता लक्ष्मी की पूजा आराधना करने से उनका आशीर्वाद प्राप्त होता है, जिससे घर में सुख समृद्धि और धन की समृद्धि और धन का आगमन होता है और घर की जो गरीबी होती है, जो दुर्भाग्य होता है, उससे छुटकारा प्राप्त होता है। ऐसे में दोस्तों, आज हम आपको जो उपाय बताने जा रहे हैं, इस उपाय को करने से धन की वृद्धि होगी और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद भी प्राप्त होगा और उन्हीं के साथ ही भगवान विष्णु का भी आशीर्वाद प्राप्त होगा। तो दोस्तों, किस प्रकार से और किस तरह से इस छोटे से अचूक उपाय को करना है, वह संपूर्ण जानकारी इस वीडियो के माध्यम से आप सभी दर्शकों को बताएंगे। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, हर बार की तरह कमेंट बॉक्स में श्री शिवाय नमस्तुभ्यम जरूर लिखें। तो दोस्तों, आप लोगों को ज़्यादा कुछ नहीं करना है। आप लोगों को आज की शाम यानी कि प्रदोष का जो समय होता है 7 से 8 बजे के बीच का, इस ही समय में आप लोगों को इस उपाय को कर लेना है। दोस्तों, कहते हैं कि अगर माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त करनी है तो उनको खुश करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। और इसके लिए दोस्तों ये भी मान्यता है कि जो तुलसी का पौधा होता है उसमें माता लक्ष्मी का निवास होता है, माता लक्ष्मी स्वयं उसमें वास करती हैं, इसलिए तुलसी का पौधे का शुक्रवार के दिन विशेष महत्व माना जाता है। तो दोस्तों, आज की शाम आप लोगों को एक लौंग लेनी है, फूल वाली। लौंग को बहुत ही चमत्कारी माना गया है, पूजा पाठ के कार्यों में लिया जाता है। और आप लोगों को साथ ही एक दीपक ले लेना है। दीपक मिट्टी या आटे का जो भी आपकी इच्छा हो ले लीजिए। और फिर आप लोगों को उस लौंग और दीपक को तुलसी के पौधे की जड़ में जाकर दीपक को जला देना है और उस लौंग को आप लोगों को अपनी मनोकामना बोलते हुए उस तुलसी की जड़ में गाड़ देना है। दोस्तों, आज की शाम इस कार्य को आप लोगों को करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होगी, आपकी निर्धनता गरीबी को दूर करेंगी। तो आप इस कार्य को जरूर करें और वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। छोटा सा वीडियो बहुत ही अच्छी जानकारी के साथ मिलते हैं अगली वीडियो में।